नमस्कार, जय मां भारती। दोस्तों, तूफान फिल्म का ट्रेलर रिलीज होने के बाद सोशल मीडिया के ऊपर ये मुद्दा बहुत ज्यादा गर्मा गया, ये बहस छिड़ गई कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री जो है ये अपनी फिल्मों में ये तो बहुत ही आसानी से दिखा देती है कि फिल्म का जो हीरो है वो एक मुसलमान है, यानी कि लड़का मुसलमान है, और जो लड़की है वो एक हिंदू है, लेकिन इसका उल्टा क्यों नहीं दिखाती, इसका ऑपोजिट क्यों नहीं दिखाती? ऐसी फिल्में आज तक कितनी बनी हैं जिसमें इसका उल्टा दिखाया गया हो, यानी कि हीरो को हिंदू दिखाया गया हो और लड़की को यानी कि हीरोइन को एक मुसलमान दिखाया गया हो। ऐसी फिल्में आज तक कितनी बनी हैं, और यदि नहीं बनी तो ऐसा आखिर क्यों है? अब ये सवाल मुझे बहुत ज्यादा लॉजिकल लगा और मैंने इसके ऊपर रिसर्च करनी शुरू कर दी। और दोस्तों, केवल कुछ ही घंटों के रिसर्च में मुझे इस प्रश्न का बिल्कुल साफ-साफ उत्तर मिल गया। दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। आज के इस पॉडकास्ट में मैं अपनी ओपिनियंस, अपने विचार या फिर मत आपके सामने नहीं रखूंगा, बल्कि नीरे फैक्ट्स रखूंगा। ये वो फैक्ट्स हैं जो हमारे देश में घट चुके हैं, ऐसी घटनाएं हैं जो हो चुकी हैं। कोई ये नहीं कह सकता कि ये बातें हमारे देश में नहीं हुई थी, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, कोई ऐसा नहीं कह पाएगा। और दोस्तों, यही वो फैक्ट्स हैं जो इस बात को पूरी तरह सिद्ध कर देंगे कि बात जब सेकुलरिज्म की आती है, धर्मनिरपेक्षता की आती है, तो हमारी ये फिल्म इंडस्ट्री और इसको चलाने वाले लिब्रांडू, हिपोक्रेट, पाखंडी होने के साथ साथ अव्वल दर्जे के कायर भी हैं। दोस्तों, ये देखने के लिए कि हमारे देश में आज तक ऐसी मेन स्ट्रीम फिल्में कितनी बनी हैं जिसमें ये दिखाया गया हो कि जो हीरो है, मेन प्रोटैगनिस्ट है, वो एक हिंदू लड़का है और उसकी जो लव इंटरेस्ट है, जो हीरोइन है फिल्म की लड़की है, वो एक मुसलमान कैरेक्टर है। ऐसी फिल्में कितनी बनी हैं ये देखने के लिए मैंने पिछले 20-25 साल के डेटा पे जब नज़र डाली तो घूम फिर के बार बार मेरे सामने केवल दो ही फिल्मों का नाम आया। अब हो सकता है कि मेरी नज़र से कोई फिल्म छूट गई हो जो ऐसी हो, लेकिन वो एक आधी फिल्म और होगी। अब दोस्तों, उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब ज़ख्म मूवी रिलीज हुई तो उसके बाद थोड़ा बहुत विवाद जरूर हुआ। ये कहना गलत होगा कि बिल्कुल भी विवाद नहीं हुआ, लेकिन कुछ ऐसा नहीं हुआ, इतना बड़ा विवाद नहीं हुआ कि आसमान फट के नीचे गिर गया हो। लेकिन इस पिक्चर के रिलीज होने के काफी समय बाद, अभी कुछ ही समय पहले महेश भट्ट साहब मीडिया के सामने बयान देते हैं। अब जरा इन लिब्रांडों की हिपोक्रेसी को, इनकी जो पाखंड है उसको समझिएगा, उसको देखिएगा, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। काफी समय बाद महेश भट्ट साहब मीडिया के सामने बयान देते हैं कि क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठानवे में एनडीए का शासन था इस देश में, इसलिए मुझे अपनी पिक्चर को रिलीज करने में बहुत परेशानियां उठानी पड़ी, बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो महेश भट्ट साहब, जरा मुझे एक बात बताइए कि उन्नीस सौ पचानवे में, यानी कि 95 में तो इस देश में एनडीए का शासन नहीं था ना, तब तो पीवी नरसिम्हा राव देश के प्रधानमंत्री थे और कांग्रेस पार्टी का शासन था। एक ऐसी पार्टी जो आप और आप जैसे लिब्रांडुओं के अनुसार इस देश ही नहीं बल्कि इस दुनिया की सबसे बड़ी धर्मनिरपेक्ष पार्टी है, एक ऐसी पार्टी का शासन था। तो मुझे बस इतनी सी बात समझा दीजिए कि ऐसी पार्टी के शासन में, जब एनडीए का शासन नहीं था, जब कांग्रेस पार्टी का शासन था, ऐसे में बॉम्बे फिल्म रिलीज होने के बाद जो घटनाएं घटी, उस फिल्म के डायरेक्टर के साथ जो हुआ, उस फिल्म की एक्ट्रेस के साथ जो हुआ, जो फतवे जारी हुए, जो दंगे हुए, थिएटरों में जो आग लगाई गई, तोड़फोड़ की गई, वो सब कैसे हो गया? ये सारी घटनाएं कैसे हो गई और क्यों हो गई? तब तो कांग्रेस पार्टी का शासन था ना। मुझे बस इतनी सी बात समझा दीजिए आप। दोस्तों, मार्च उन्नीस सौ पचानवे में बॉम्बे फिल्म रिलीज हुई थी। मणिरत्नम ने इसको डायरेक्ट किया था।
अरविंद स्वामी और मनीषा कोइराला इसमें मुख्य भूमिकाओं में थे और ए आर रहमान ने म्यूजिक दिया था और बहुत ही सुंदर म्यूजिक दिया था। अब दोस्तों, इस फिल्म के रिलीज होते ही ज्यादातर शहरों में इसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन शुरू हो जाते हैं। अब जहां दिल्ली, मुंबई और कलकत्ता जैसे बड़े शहरों में विरोध प्रदर्शन शांतिपूर्ण थे, वहीं थाने, बेलगाम समेत छह सात शहर ऐसे थे जहां ये प्रदर्शन हिंसक रूप ले लेते हैं, दंगों में तब्दील हो जाते हैं। इन शहरों में जिन जिन थिएटर्स में इस फिल्म को दिखाया जा रहा था वहां तोड़फोड़ की जाती है, आग लगाने की कोशिश की जाती है और कई थिएटरों में तो आग लगा भी दी जाती है। हमारे देश में जो इस्लाम के ठेकेदार बने फिरते हैं वो सड़कों पर उतर आते हैं और इस फिल्म के ऊपर कंप्लीट एंड टोटल बैन लगाने की मांग करने लगते हैं। इनको वैसे तो इस पूरी फिल्म से ही आपत्ति थी, लेकिन इस फिल्म के कुछ मुख्य सीन्स थे जिनसे इनको बहुत ही ज्यादा आपत्ति थी। जैसे कि एक सीन इस फिल्म की शुरुआत में ही था जिसमें मनीषा कोइराला जो है, जो शैला बानो है, वो नाव के ऊपर बैठी हुई है, एकदम से हवा आती है और उसका जो बुरके का पर्दा है वो उड़ जाता है, उसका चेहरा उघड़ जाता है और अरविंद स्वामी सामने से चलकर आ रहा है, उसका कैरेक्टर शेखर, और वो इस लड़की को घूरने लगता है और दोनों को पहली नज़र में प्यार हो जाता है। इस सीन पर जितने भी ये ठेकेदार थे धर्म के, इनको बहुत ज़्यादा समस्या थी। अब जब ये विरोध प्रदर्शन थमने का नाम नहीं लेते तो हमारे देश की उस समय जो धर्मनिरपेक्ष सरकार थी वो तीन मुसलमान नेताओं के लिए इस फिल्म की एक स्पेशल स्क्रीनिंग रखवाती है। इन नेताओं के नाम थे रजा अकेडमी के फाउंडर और जनरल सेक्रेटरी इब्राहिम ताई, दूसरे नेता थे यूसुफ अब्राहनी जो उस समय मुस्लिम लीग के कॉर्पोरेटर हुआ करते थे लेकिन आजकल कांग्रेस के एमएलए हैं, और तीसरे नेता का नाम था फैयाज अहमद जो जनता दल से संबंध रखते हैं। अब इन तीनों को मुंबई पुलिस हेडक्वार्टर्स बुलाकर यह पूरी फिल्म दिखाई जाती है और इस फिल्म को शुरू से लेकर एंड तक देखने के बाद ये तीनों अपनी जॉइंट स्टेटमेंट में मीडिया के सामने कहते हैं कि ये फिल्म हमारे रीति रिवाजों का, हमारे धर्म का जो कल्चर है, हमारी संस्कृति है, उसका अपमान करती है, उसकी निंदा करने के लिए बनाई गई है। हमें इस फिल्म के ऊपर पूरा बैन चाहिए, हमें बैन से कम कुछ भी स्वीकार नहीं होगा। हमारे अनुसार जो हिंदू मुसलमान शादी है वो पूरी तरह हराम है, लेकिन ये फिल्म कहती है कि ऐसा नहीं है, इसलिए तुरंत इस फिल्म के ऊपर बैन लगना चाहिए, उससे थोड़ा सा भी कुछ कम हमें बिल्कुल भी मंजूर नहीं होगा। चलिए, इन तीनों ने तो कम से कम इस फिल्म को देखने के बाद अपनी ये स्टेटमेंट दी थी, अपना ये अंदर का जहर उगला था। लेकिन उलेमा काउंसिल के मौलाना अब्दुल कश्मीरी तो बिना इस फिल्म को देखे ही ये कह डालते हैं, ये बयान दे देते हैं कि इस फिल्म को मुसलमानों का अपमान करने के लिए, हमारे धर्म की बेइज्जती करने के लिए बनाया गया है, इसलिए इस फिल्म के ऊपर तुरंत बैन लगा देना चाहिए। और दोस्तों, होता भी ऐसा ही है। इन तीनों के इस बयान के बाद और बाकी धार्मिक नेताओं के विरोध प्रदर्शन के बाद मुंबई पुलिस बॉम्बे फिल्म के ऊपर पूरे सात दिन के लिए बैन लगा देती है। अब दोस्तों, इस फिल्म को कुछ छोटे शहरों में तो अनिश्चित काल के लिए बैन कर दिया जाता है, लेकिन जो बड़े शहर थे, मेट्रोपॉलिटन सिटीज थी, और जो बाकी राज्य थे जैसे कि दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, वहां के बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अच्छे से चल रही थी और अच्छी खासी कमाई कर रही थी। लोग इसको भारी मात्रा में देख रहे थे और पसंद भी कर रहे थे, और यही बात धर्म के ठेकेदारों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। और इसका नतीजा ये होता है कि फिल्म के मेकर्स के खिलाफ, डायरेक्टर के खिलाफ और एक्टर एक्ट्रेस के खिलाफ, सभी के खिलाफ एक फतवा जारी कर दिया जाता है। अब इधर यह फतवा जारी होता है और उधर मनीषा कोइराला नेशनल टीवी पर आकर बिना शर्त माफी मांग लेती हैं।
मनीषा कोइराला अपने दोनों हाथ जोड़कर कहती हैं कि भाई मुझसे गलती हो गई, यदि मेरी वजह से, मेरे काम की वजह से किसी की भावनाएं आहत हुई हो, भावनाओं को ठेस पहुंची हो, तो मुझे अपनी बेटी मानकर, बहन मानकर मुझे माफ़ कर दीजिएगा। मुझे तो इस देश में प्यार के अलावा और कुछ मिला ही नहीं है, इसलिए मुझे माफ़ कर दीजिए। मनीषा कोइराला की इस माफ़ी के बाद विरोध प्रदर्शनों में भी थोड़ी कमी आने लगती है और लोगों को लगने लगता है कि अब बात आई गई हो गई, लोग इसको भूल चुके हैं। लेकिन दोस्तों, फिल्म रिलीज होने के पाँच महीने बाद दस जुलाई उन्नीस सौ पचानवे की सुबह कुछ ऐसा होता है जो इस देश के इतिहास में पहले कभी किसी क्रिएटर के साथ नहीं हुआ था। दस जुलाई उन्नीस सौ पचानवे की सुबह मणिरत्नम अपने मद्रास के दो मंजिला घर की पहली मंजिल पर बैठे अपने गार्डन में जो उनका वो पैशियो है, झूले वाला सोफा होता है, उस पर बैठे सुबह की कॉफ़ी पी रहे थे। उनके साथ पहली मंजिल पर उनकी पत्नी थी और उनकी काम वाली थी जो अपने काम में लगी हुई थी, और नीचे उनके एक दो जो गार्ड्स हैं, नौकर चाकर हैं, जो देखभाल करते हैं, वो थे। मणिरत्नम पहली मंजिल पर बैठे कॉफ़ी पी रहे थे कि तभी नीचे उनके घर के नीचे जो सड़क है उस पर एक मोटरसाइकिल आकर रुकती है। इस मोटरसाइकिल पर दो लोग बैठे हुए थे। पीछे वाले आदमी के कंधे पे एक थैला था, वो अपने थैले में से एक देसी बॉम्ब निकालता है और मणिरत्नम की पहली मंजिल, उनके घर की पहली मंजिल पर फेंक देता है। अब ये बॉम्ब था तो देसी, लेकिन बहुत ज़्यादा पावरफुल था और मणिरत्नम की किस्मत अच्छी थी कि ये बॉम्ब उनसे थोड़ी दूरी पर जाकर गिरता है। बहुत ज़ोर का धमाका होता है और मणिरत्नम को ठीक ठाक चोटें आती हैं, लेकिन उनकी कामवाली को उनसे ज़्यादा चोटें आती हैं। उनकी पत्नी सुरक्षित बच जाती है, उनकी किस्मत अच्छी थी, वो दूसरे कमरे में थी, इसलिए उनको एक भी खरोंच नहीं आती। और घर के जिस हिस्से पर यह बॉम्ब जाकर गिरता है उस घर के हिस्से को अच्छा खासा नुकसान होता है, वो काफ़ी अच्छी तरीके से क्षतिग्रस्त हो जाता है। अब मणिरत्नम ठीक होकर अपने घर वापस आ जाते हैं, दोबारा उसी घर में रहने लगते हैं, लेकिन अभी तक कोई भी संगठन इस हमले की जिम्मेदारी नहीं लेता। लेकिन उधर मद्रास पुलिस इस हमले की जांच करना शुरू कर देती है और उसको इन्वेस्टिगेशन में पता चलता है कि इस हमले को अल उमा नामक एक रेडिकल संगठन ने अंजाम दिया है। ऐसा पहली बार नहीं था कि अल उमा नामक इस संगठन ने इस प्रकार के हमले को अंजाम दिया हो। इससे पिछले साल यानी कि अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में इस संगठन ने मद्रास में स्थित एक हिंदू संगठन के ऑफिस को पूरी तरह बम से उड़ा दिया था और इस हमले में ग्यारह लोग मारे गए थे। और उसके अगले महीने यानी कि सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में इस संगठन ने मद्रास के एक हिंदू नेता को दिन दहाड़े मार दिया था। अब आप सोच रहे होंगे जब अपनी ही फ्रेटर्निटी के इतने बड़े डायरेक्टर के ऊपर हमला हुआ तो ये फिल्म इंडस्ट्री वाले सड़कों पर आ गए होंगे। हमारी मुंबई के जो फिल्म इंडस्ट्री के लिबरांडू हैं, इन्होंने तो सड़कों पर आके शोर मचाना शुरू कर दिया होगा, विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर दिया होगा, मणिरत्नम के समर्थन में खूब आवाजें उठाई होंगी। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा और शायद नहीं भी होगा कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के कुछ लोग तो फिर भी मणिरत्नम के समर्थन में अपनी आवाज बुलंद करते हैं, लेकिन ये जो मुंबई का Bollywood है, जो मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री है, इसका एक भी प्रोड्यूसर, डायरेक्टर या एक्टर, एक भी आदमी जो मणिरत्नम के साथ काम कर चुका था, कोई भी व्यक्ति मणिरत्नम के समर्थन में बयान नहीं देता, बाहर आकर अपनी आवाज बुलंद नहीं करता। दोस्तों, मणिरत्नम के समर्थन में बयान देना तो दूर की बात, इस हमले की निंदा करना तो दूर की बात, ये जो जावेद अख्तर साहब है ना, जावेद अख्तर, जो खुद को एक एथिस्ट बताते हैं और सेकुलरिज्म का चैंपियन होने का दावा करते हैं, बहुत बड़ा चैंपियन होने का दावा करते हैं, ये इस पूरे कांड में, पूरी घटना में मणिरत्नम को ही गलत ठहरा डालते हैं।
ये कहते हैं कि जब मणिरत्नम ने बाल ठाकरे की बात मानकर अपनी फ़िल्म में कुछ चेंजेस कर लिए थे थोड़े बहुत तो इन धार्मिक नेताओं की, इन मुल्लाओं की बात भी मान लेनी चाहिए थी और अपनी फ़िल्म में चेंजेस कर लेने चाहिए थे। ये जावेद अख्तर का बयान था, जावेद अख्तर का। और दोस्तों, इन सारी घटनाओं के इतने साल बाद मणिरत्नम के साथ जो कुछ हुआ, मनीषा कोइराला के साथ जो कुछ हुआ, पूरी बॉम्बे फ़िल्म के साथ जो दंगे हुए, विरोध प्रदर्शन हुए, उसके ढाई दशक बाद भी 2020 में हफिंगटन पोस्ट में एक आर्टिकल छपता है। इस आर्टिकल को लिखते हैं राजा राजामणि और इस आर्टिकल में भी वो मणिरत्नम को ही गलत बताते हैं। वो कहते हैं कि मणिरत्नम की तो सोच ही अतिवादी है, हाइपर नेशनलिस्ट हिंदू वाली सोच है और इसलिए वो मणिरत्नम ही गलत है। इतने साल बाद भी आज भी कोई उनको गलत नहीं बता रहा जिन्होंने मणिरत्नम को जान से मारने की कोशिश की, उनके घर के ऊपर बॉम्ब फेंका। उनको कोई गलत नहीं बता रहा जिन्होंने थिएटरों में आग लगाई, तोड़फोड़ की, जिन्होंने शहरों में दंगे किए, जिन्होंने फ़िल्म के ऊपर बैन लगवाया, उनको कोई गलत नहीं बता रहा। आज ढाई दशक बाद भी मणिरत्नम को ही गलत ठहराया जा रहा है। दोस्तों, बॉम्बे फ़िल्म के बाद घटी ये सारी घटनाएँ ही वो कारण है कि हमारी ये फ़िल्म इंडस्ट्री और इसके कायर फ़िल्म मेकर्स अपनी फ़िल्मों में हीरो को हिंदू और हीरोइन को मुसलमान दिखाने से कतराते हैं, परहेज करते हैं, बल्कि ये कहा जाए कि डरते हैं। दोस्तों, हमारी ये फ़िल्म इंडस्ट्री और इसके लोग पूरी तरह से हिपोक्रेट्स हैं, पाखंडी हैं और ऊपर से कायर भी हैं। ये अपना प्रोपागेंडा पूरी बेशर्मी के साथ करते रहेंगे। और हमें क्या करना चाहिए? सोशल मीडिया पर शोर मचाने की जगह हमें यह करना चाहिए, ना ही हमें बैन लगाने की मांग करनी चाहिए, क्योंकि जब हम बैन लगाने की मांग करते हैं तो फिर ये अभिव्यक्ति का मुद्दा बन जाता है। हमें बस इतना करना चाहिए कि हमें इनकी, इनके वर्क को, इनके काम को, इनके फ़िल्मों को, इनकी सीरीज़ को नहीं देखना चाहिए। वो हम कर सकते हैं, वो हमारे हाथ में है, पूरी तरह कर सकते हैं। नहीं देखनी चाहिए और दूसरों से अपने जानने वालों से कहना चाहिए, तुम भी मत देखो, बहुत ही बेहुदा काम किया है, बहुत ही बेहुदा पिक्चर बनाई है, बहुत ही बेहुदा सीरीज़ बनाई है, उसका बिल्कुल प्रचार भी नहीं करना चाहिए। यही कारण है कि मैंने तांडव आज तक नहीं देखी है और ना ही तांडव के ऊपर कोई वीडियो बनाया है, क्योंकि मैं उसके बारे में यदि बात करता, वीडियो बनाता तो वो भी उसका प्रचार हो जाता। और ऐसी जितनी भी सीरीज आई हैं, फ़िल्में बनाई हैं, मैंने उनको देखना ज़रूरी नहीं समझा और ना ही उनके बारे में बात की, और हम सबको ऐसा ही करना चाहिए। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो के साथ। जय मां भारती, जय हिंद।